मतलब SST में मेरे को नफरत थी, पर फिर भी मेरे SST में आए 100 आउट ऑफ 100। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कुशल और आपका यंग माइंड्स में बहुत बहुत स्वागत है। मेरे क्लास 10th board में आए थे 97% और अगर मेरे आ सकते हैं तो आपके भी आ सकते हैं। बस मुझे अपना बड़ा भाई समझिए और फॉलो करते रहिए इस चैनल को। जो भी क्वेश्चन है आप पूछते रहिए, मैं आपको जवाब देते रहूँगा। और जाके फोड़ दीजिए क्लास 10th board के एग्जाम। तो इस वीडियो में अपन बात करने वाले कि क्लास 10th में मैंने कैसे लाया 97%, ठीक है। तो देखो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लाना, बट छोटी बात भी नहीं है। मेहनत तो करनी पड़ेगी, बस एक STRATEGY के साथ मेहनत करनी पड़ेगी, आपके इजीली आ जाएंगे, बहुत ही इजीली आ जाएंगे। तो मैं एक बड़ा एवरेज स्टूडेंट हुआ करता था और एक एवरेज स्टूडेंट होने के बावजूद भी मैं इतना परसेंट ला सकता हूँ, तो आप भी डेफिनेटली ला सकते हो। अपने आप में विश्वास रखो और जो जो मैं बोल रहा हूँ उसको सुन लो, बस फोड़ दोगे, ये मेरी गारंटी है। तो क्लास 9th से ही मेरा मेन जो फोकस था वो था कोचिंग में। PCM की कोचिंग करता था और ऐसे बोर्ड के पैटर्न में मैं उतना फोकस रहता नहीं था मेरा, और स्कूल में भी मैं उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया करता था। बस मैं इतना कर लिया करता था जितना मेरे टीचर्स बोलते थे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि टीचर्स को ब्लाइंडली फॉलो करो। अगर टीचर ने बोल दिया कि इस लाइन को अंडरलाइन करो तो एटलीस्ट मैं उतना काम तो कर लेता था। जहाँ अगर बुक में मार्किंग करा रहे हैं, कहीं क्वेश्चंस लिखा रहे हैं, तो वो मैं ज़रूर कर लिया करता था। भले नोट्स वोट्स उतने प्रॉपर नहीं बनाता था, बट then also marking वगैरह जितने टीचर्स बोलते थे उतना मैं ढंग से कर लेता था। बाकी टाइम में घर आके अपनी PCM की पढ़ाई करता था, थोड़ी हाई लेवल की, बट ये स्कूल लेवल का मैं उतना नेग्लेक्ट करके ही चलता था। बट लास्ट के 2 मंथ्स में मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की थी बोर्ड्स के लिए और फाइनली मेरे 97% आ गए। तो अगर आपका मेन फोकस सिर्फ बोर्ड्स हैं तो आप भी इजीली ला सकते हैं। मतलब अगर आप साल भर कंसिस्टेंटली बोर्ड के लिए पढ़ते जाएँ तो आपके 97 क्या 98, 99 के ऊपर भी आ सकते हैं, ये मेरी गारंटी है। स्कूल से असाइनमेंट्स मिलते थे, होमवर्क्स मिलते थे, NCERT, ये सब मैं साइड साइड में थोड़ा बहुत करते रहता था। तो 9th तो ऐसे चले गया। तो 10th में क्या हुआ कि 10th में भी मेरा पूरा साल लगभग ऐसे ही गया। मेरे को टीचर्स बहुत बोलते थे कि पढ़ लो, खासकर बायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट्स मुझे बिल्कुल पसंद नहीं थे, और आपके SST से तो मुझे एकदम नफरत थी। मतलब SST में मेरे को नफरत थी, पर फिर भी मेरे SST में आए 100 आउट ऑफ 100। इस बात की मुझे इतनी खुशी है। और आज मेरे को लगता है SST was one of my favourite subjects in class 10th, क्योंकि जब मैं एक्चुअल में SST पढ़ा ना, तब मुझे पता चला इस सब्जेक्ट की ब्यूटी। तो आप इस सब्जेक्ट की डेप्थ में जाओ, अगर आप मज़े लेके पढ़ने लग जाओगे ना SST को, तो ट्रस्ट मी आप फोड़ दोगे। और वही इस चैनल में आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे SST को फोड़ सकते हो और 100 आउट ऑफ 100 बिल्कुल ईजीली ला सकते हो, एकदम मज़े से, बिना बोर हुए, एकदम मज़े के साथ। जैसे हिंदी मेरा वीक था, तो फॉर एन एग्जाम्पल मुझे डिक्टेशन मैं अपनी नानी को दे देता था एक चैप्टर और बोलता था मेरे टफ वर्ड्स का आप डिक्टेशन लीजिए ताकि मेरी स्पेलिंग इंप्रूव हो सके।
तो इस तरीके से मैंने डेडिकेशन दिखाया और इम्प्रूव किया। SST में मैंने लाइन टू लाइन फिर पढ़ना शुरू किया, मार्किंग्स जो मैंने साल भर की थी उनको प्रॉपरली याद करना शुरू किया और एकदम इंटरेस्ट के साथ प्रॉपरली पढ़ना शुरू किया। और ऐसे पढ़ते पढ़ते एकदम इंटरेस्ट आ गया। फिर मार्क्स से मेरा पूरा तरीके से ध्यान हट चुका था कि मेरे कितने मार्क्स आएंगे, और मैं पूरे जर्नी और पूरे जो होता है ना जर्नी को एंजॉय करने लग गया था। फिर जो एग्ज़ाम देना और रिजल्ट आना वो एक बाई प्रोडक्ट हो गया। और फिर फाइनली 97% मेरे आए और SST और हिंदी में मेरे FULL MARKS भी है। तो काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई, लाइक मेरे को लिटरली अपने आप पे और अपने मेरे पेरेंट्स को मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा प्राउड फील हुआ और that was the best part यार। और आप भी कर सकते हो, मुझे पूरा यकीन है आपके ऊपर यार, आप भी डेफिनेटली कर सकते हो। बस डेली कंसिस्टेंटली थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाना है, आपके इजीली आ जाएंगे। मैं बताऊं तो मैं सिर्फ पढ़ाई नहीं करता था, मैं म्यूज़िक भी करता था। मेरे को म्यूज़िक बहुत पसंद है, अलग अलग बुक्स रीड करता था, मैं क्रिकेट खेलने जाता था, मैं सारी एक्टिविटीज़ करता था और उसके बाद रोज़ कंसिस्टेंटली थोड़ा थोड़ा पढ़ता था। और लास्ट में जैसे मैंने बताया, थोड़ा एक प्रॉपर टाइम टेबल के साथ मैंने पढ़ाई की थी लास्ट के टू मंथ्स, उसका रिजल्ट मुझे मिला। तो आपको भी स्मार्ट होना पड़ेगा, हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट होना पड़ेगा और यही इस चैनल का मेन मोटिव है, ताकि मैं आपको मोटिवेट कर सकूं, आपको इंस्पायर कर सकूं और आपको सही एकदम जो क्वालिटी और एकदम सही ऑथेंटिक STRATEGY होती है वो मैं आपको बता सकूं और क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कर सकूं। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, मुझे अपना बड़ा भाई समझिए और बस बने रहिए। आगे मैं ऐसी गाइडेंस की भी वीडियोस लाऊंगा और जैसे SST की वीडियोस आ रही है, फिर मैं PHYSICS की वीडियोस भी लाऊंगा। तो वैसे वीडियोस आते रहेंगी, आप ही के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बस फोड़ दो यार, अब जाओ, अब फोड़ दो, एकदम मचा दो, एकदम पढ़ने लग जाओ बस।